पेप्टिक अल्सर ते गेस्ट्राइटिस की हुंदे ने कितना हुंदे ने ते ओ प्रॉब्लम कितना वादी वादी अल्सर तक पहुंच दिये या कई वार हो इस तो भी ज्यादा नुकसान दे रूप डिड़ा अक्तियार करलन दी है एदे बारे जानकारी आप पिशली वीड जरूर देखो लेकिन होड गेस्ट्राइटिस ते गेस्ट्रिक अल्सर नुँ ठीक के में करना है उदली डाइट कितना दी लेनी है खाना की है कई बार की होंदा या कि कुछ लोग पेटदा अल्सर हो जन्दा या दुमाई खान दे या ठीक हो जन्दा या उस तो बाद कितना किते साथी डाइट ठीक नहीं है कितना किते असी सही तरीके नाल अपने स्रीर दा ख्याल नहीं रख रहे है तो इना ही चीजा नूँ आज डिसकस करन ले आपा इस वीडियो चे टोटली डेडिकेटड होंगे पेप्टिक अलसर दे गेस्ट्राइट वास्ते कि वीडियो स्किप कर देती सिद्धा ही डाइट प्लैन दग पहुंच गया था डाइट प्लैन समझ नहीं ओना सो वीडियो स्किप नहीं करने वीडियो पूरी देखनी है सो वीडियो देखनी चैनल नाइट अगर पैथा फिजियोलोजी वाली वीडियो नहीं देखी अगर यह नहीं देखिया भी बमारी होई कितना है है फिर शायद आव वाले वीडियो देखके तो आनू पूरा कंसेप्ट नहीं समझ जाओगा तो अगर नहीं देखी थे मेरे चैनल ते जाके दुबारा देख लो पहली बार चैनल ते आएयो तो चैनल सब्सक्राइब करना ना पुले हो नोटिफिकेशन बैल आईकन दबना ना पुले हो फेस्बूक इंस्टाग्राम ते मैंनो फॉलो करना ना पुले हो ठीक है फ्लीज पुले हो नजियो न यह चीज जहां जेडियां ने सानों बिल्कुल मनाया क्यों क्योंके एसडिटी कर दिया ने अपना पिछली वीडियो चे चीज ता समझ लिया है कि जह ज्यादा रिलीज हाऊगा ते ओ अलसर नो उन नहीं ज्यादा इरिटेट करूगा आसेड साथे स्रीर जरी कमजोर असेड बन रहाँ दमाइउ आसेड काट बन रहाया तके च्छाल्र जटाया अलसर ऑंइरिटेट रहां जेड़ी अशी चाह पिण पिण देर हाँ आँखा फिर डाज़ीवरी ठीक रहाँगा पाल्या हाँगा इंटी रख ते पानी तो ऐद ज् तोटली यहीज तो बचा रखनाया एक चीजा बिल्कुल नहीं खाणिया खटे फ्रूट, citrus यानी खट्टे फ्रूट निम्बू, संत्रा, मसम्मी ए खट्टे फ्रूट भी सारे आनू ता नहीं पर majority लोग कानू कुछ लोग कानू नहीं आसिडिटी कर दन दे, पर majority लोग कानू आसिडिटी कर दन दे, इना आनू भी आपा avoid करांगे, अगली चीज आगीजी कोई भी तलया तुड़के आला डीप फ्राइडी या ज्यादा चरबी वाला खाना ज्यादा फैट वाला खाना तेल दे वेच बनेया होया खाना तुड़के आली दाल सबजी ए सारीया चीजां भी सानू मनाया क्यों मनाया अगर तेल दे वेच बनेया खाना या ज्यादा प्लस बैक्टीरिया दे करके साथे पेट दा तजाब वैसे ही कमजूर हो चुक्या सो ज्यादा तेल वाली चीज सानू नहीं पचनी बदहजमी या अफारा पानो देना जरूर हो जाएगा टकार मार दे रहोंगे या उल्टीदा मन करदा रहेगा कैन तो पाव तो अड़े सेल्कुल नहीं करना क्योंकि हो सकता है शराब दे तमक्त खुदे शेवन करके सानू गेस्टराइटस ते अलसर होया होगे तो जी किसे भी कारण करके होया या शराब दा सेवन है नहीं करना अगली सलाइड आज ओ जो जी बड़े पोर्षन लार्ज पोर्षन एक टाइम ते लेकिन रज के खाणा नहीं खामां गे पलेट पर यह देख लो इस व्यक्ति दी इननी पलेट पर के असी खाणा नहीं खाणा थोड़े खाणे तो शुरू करांगे जदो सानू पचना वधिया शुरू होगया थोड़ा खाना पर उन्हों थोड़ा जा वदा आ सकते हैं अगर लगया कि वदान देना दिक्कत आ रही है तो फे दवारा थोड़े ते ही आजो ठीक है अगर रोटी सबजी नहीं पाच रही दलिये खिचडी ते आजो सबजी यादे सूप ते आजो अगर दलिया खिचडी बेटर होई जान के कटी जान की तकलीफ उद्दा उद्दा खराक जेडी या ओहू लिक्वर्ड तों सॉफ्ट वाल ले जो सॉफ्ट तो नॉर्मल ले जो जिफ प्रवब्लम बद दिया था नॉर्मल तो सॉफ्ट ते आजो जिद बाजी चाके रोटी या रोटी ते नहीं जिद बाजी नहीं करनी ठीक है सो दुबारा फटा फट दुबारा देख लेए एसिट बनोना लियां चीजा चा कॉफी चॉकलेट या मिर्च मसाले बालियां चीजा खटे फल तेल देविच बनियां होईयां चीजा श्राव ते तमक्खु ते बहुत ज्यादा मात्रा बिलकुल मनाने अगर सानो गेस्टराइटिस या पेट या अंतरियां देविच अलसरदी प्रोब्लम है केड़े-केड़े फूड खाने चाहिए पहली केटगरी आगी फ्लेवनोइड फ्लेवनोइड जिड़े खाने चे ज्यादा होगे ओ खाना गेस्ट्रो प्रोटेक्टि पेट दी जड़ी लाइनिंगा उन्हों बचा के राख देने ठीक है ते इस तो अलावा जड़ाया साड़े इस कंडीशन चे हेलपफुल होंगे जिवें के लग्यूम दाला मुंगी मसरा दी दालियां चने दी दालियां दाला तकरीबन काफी हाथ तक अगर तो अनूं के तो इस तो अलावा रेड ग्रेप्स हो गया है केल अपने इंडिया दे विच नहीं मिल दी लेकिन इदे बदले तुसी पालक ले सकते हैं लेकिन पालक दे नाल कुछ लोका नूं ऐसे डिटी हो सकती है सो पालक बहुत साब दानी न लेनी बैल पेपर याणि के जड़ी ल अपने इंटी इंफलेमेटरी है सोजिश नूं काट करेगी पेट दीनूं लेकिन आपा पिछली सलाइड दे विच चाज एड़ी है ओहो मना भी कीती है सो आपा ग्रीन टी नूं कोल्ड प्रपरेशन च बना सकते हैं आपा ग्रीन टी नूं कोल्ड पीनाया थंडा पीनाया या था पाणी दी बोतल जी या मगज पाणी पाके ग्रीन टी डिप एड करके उनूं फ्रेच राख दो रात पर बारा केंट या फेर ग्रीन टी बनाके उनूं ठंडा हो लंदो उस तो बाद उदे जी पावे होर भरप एड करके कोल्ड ग्रीन टी पीयो अगर उत आड़े लचना नूं खराब नहीं कर रहा ठीक है जिता नूं सूट करे ता कोल्ड ग्रीन टी पी सागदे होधा तो अनूं बेनिफिट होगा अगे आगे प्रोबायोटिक्स प्रोबायोटिक्स ओ खाने होंदे या जिनना दे वेचे लाइव बैक्टीरिया होंदा जिमें के दैं द लचना पैटीरिया नूं वधन तो रोकूगा एभी एंटीबायोटिक्स ओंगो ही तो आड़ी डाइट वेचे काम करूगा इस तो बाद आगे शेहद शेहद दे वेचे कुछ ऐसे पॉलीफिनोल्स ते एंटी ओक्सिडेंट कंपाउड होंदे ने जिदे एंटी बैक्टीर अगला आगया जी लसन गार्लिक देखो गार्लिक बहुत पावर्फुल अंटी बैक्टीरिया ला खास करके हलीकोबैक्टर पाईलोरी वास्ते जिदे करके सानू अलसर होया ओधे खलाफ बहुत बढ़िया अंटीबायटिका नेचरल हा पार ए नेवी ओन तुसी चीज खान शुरू कर दो थोड़ा थोड़ा लसन एड़ करांगे डाइट ची जिन्ना जिन्ना शरी टॉल्रेट करी जाओगा थोड़ी थोड़ी मातरा हो दी अपां वद्धों दे जावांगे पर थोड़े तो शुरू करांगे ठीक है लास्ट वेच अगया सॉरी लास्ट नी अगली सलाइड वेच आ गया सलफोरोफेन सलफोरोफेन एक ऐसा कंपाउंड है जिड़ा क्रूसी फेरस वेजी टेबल आड़ी खांदा चौंदा क्रूसी फेरस खांदा ना जी सारा सबजी यांदा एदे विच की की आ जानदा है ब्रसल स्प्राउट गोबी बंद गोबी हरी सो ओदे तो आपन थोड़ा जा बचार रखना हुसानू खराब भी कर सागदा सिम्टम साट ना ब्रॉकली बंद गोबी ते फोल गोबी ए तेन सबजी यां था पकियां ही अलसर आले पेशेंट दी डाइड चे होणियां ही चाही दिया है सवेर दपैर शामी एदा जूस पि यहां इदी सबजी बना के खाओ यहां इदी नाल दूजीयां सबजीयां रला के खाओ पर गोबी बांद गोबी ते ब्रॉकली दा सेवन लगातार करो जरूर करो ठीक है ता डली बहुत बेनिफीशल है अगली स्लाइड दे वेचा गया जी अलसी अलसी दा तेल यां अलसी अलसी दी जल बना आल ली ना असी अलसी ना पानी च गरम करीदा है फिर वोधी जल निकलने शुरू होंदी यो जल नहीं कठा कर लीड़ा अलसी दी तेल यां अलसी दी जल जड़ी है ए वी जड़ी पेट दे अलसर वास्ते बदी आया तो ए फॉर्मूला दी जड़ा आया तो आनू helpful है तो आनू मदद करेगा फटा फटा फट दुबारा देख लिए की की चीज़ां आसी खानिया यां पहली गल पोर्शन साइज छोटे रखने यां देंच साथ आठ वारी खाना खाना पर थोड़ा थोड़ा खाना उस तो बाद आप फ्लेवनोड रिच चीज़ां जिन चेज फ्लेवनोड जादा आए असी ओ जादा खामांगे उस तो बाद प्रोबायोटिक अपनी डाइट वेच जरूर लवाँगे दैंलसी अपनी डाइट चीजरूर लवाँगे वद तो वद लवाँगे दैंलसी ने ता अनू प्रोटीन भी बहुत देना क्योंकि खराग कट गई उप प्रोटीन पूरा करन वास्ते वी यह प्रोबाइट के जड़े दुद्ध दहीं लस्यता डेली बहुत फैदे मंद है उस्तों बाद आ गया शैद शैद विच वी और लास्ट वेच आपां तो अडिनल सांजा करना है पैप्टिक अलसर दा डाइट प्लैन यह डाइट प्लैन जेड़ाया या ता तुसी इस टाइम वीडियो नू पॉज करके एदा स्क्रीन शॉट लह सकते यह अगर यह ते चासी कुछ होर आप्शन एड़ कर दें तो बाद वी तुसी हो दा स्क्रीन शॉट लह सकते यह तो स्वेर दे टाइम ते आपां सब्जीया दा जूस दे दे विच गोबी बंद गोबी ब्रोकली गाजर अपना सेव यह सारा कुछ पाके हो दा जूस काटके पीओ उता डिली बहुत बदी यह पर थोड़ा थोड़ा करके यह ऑसी दा गलास प्रकेश पार के निक कोदnya पीलेन थोड़ा थोड़ा करके पी उस तो बाद breakfast अब़े सकत देविच उबले होई अलू बंद गोबी बंद स्वोब ना के म लिटा बंद सीस भी आपना साक्तिन अब्यान लिट proven पहरें बोट करके और यह प्रला शॉश क ल औक्सिदेंट काफी हो देजी लंच दे टाइम ते तुसी दलिया या खिचडी सबजीया दे नाल ले सकते हैं इदे नाल तुसी देई जरूर लओ देई या लसी जड़ा या अपनी डाइट चे जरूर रखो देच दो तिन वार शाम दे टाइम ते तुसी थोड़ा बहुत पीनट बटर या आलमंड कैश्यू बटर ब्रेट दे नाल लेके लसी दे नाल भी उन्हों खा सकते हैं उस तो बद प्री डिनर देवेच तुसी थोड़ा बहुत सलाद ते सौर क्रोट यानि बंदगो भी दा अचार ते इस तो अल ठंडा दुद या ठंडी ग्रीन टीवी ले सकते हो ठीक है सो ए सारे ओप्शन्स वी तो अडिकोल हैगे ने चाहो ता वीडियो नू पॉज करके ऐस जगा दे उपर स्क्रीन शॉट लेलो तो अडिकोल डाइट प्लैन दे विच वी काफी सारे ओप्शन्स देडे या होन आ ठीक है सो नेक्स्ट लास्ते विच मैं ही करना चाहूंगा वी ए प्रेजेंटेशन तो अडे नाल इरुडाइट नूट्रीशन ने सांजी किस इसकर के किती सो देट तो अड़ी सेथ बेटर हो सके तो अनू तो अड़ी बमारी बारे ज्यादा जानकारी मिल सके तो अनू इन अड़ी नाल के दा ठीक किता जानदा होने ये भी सानू पता लागया होनता मैं उमीद करूंगा भी तुसी अपनी सेथ दा ख्याल आप बैटर रख सकोगे अगर तानू अलसर दी प्रॉब्लम हो रही है उस तो बात तो अड़ी नाल अपा एक डाइट प्लैन भी सांजा कर लिया free of cost ठीक है तो आड़ी बास दे लेकिन अगर किसे नू अलसर दी प्रॉब्लम है या किसे दे किसे रिष्टेदार नो या दोस्त नू अलसर दी प्रॉब्लम है अगर हजे भी तुसी चोने भी साड़ी special वक्रा डाइट चार्ट बनाओ तुसी मेंनो संपर्क कर सकते है अगर वीडियो चंगी लगी शेर जरूर करो सब्सक्राइब करना ना पूलियो मेरा चैनल नोटिफिकेशन बेल आइकन जरूर दबना आया फेस्बुक दे उपर भी मेनो फॉलो करो क्योंकि वीडियो फेस्बुक ते वी जाएगी उत्ते भी शेर कर सकते हैं इंस्टाग्र पर भी मेनो फॉलो जरूर करो क्योंकि इंस्टाग्राम ते भी है आईजी टीवी ते वीडियो जाएगी उत्ते भी तुसी एनों शेर कर सकते हैं बत बाद शेर करो किसे दे फैदे दी गल उनों फैदा हो सकता या वीडियो देखके तो एसे ही लड़िच एसे ही प्लेलिस् दिस्कस करांगे फिर दवाईया थे नाल ही डाइट वास्ते जो जो साथे प्रेजने जो जो साथे खाने आ लिया चीज़ा ओ सारी आपा डिस्कस करांगे इस वीडियो च आपा फॉर्मेट भी नमा ट्राई कीता सेगा पावरपोंट प्रेजेंटेशन आला अगर ता नों मेथड प्रेफर कर देंगे आपा उस तरीके ना वीडियो बनाओनी है टोटली तो आटी कन्वीनियंस देशाव ना सो उमीद कर दाया चैनल ना जुड़े रहोंगे आपा बहुत जल्द तो अनु अगली वीडियो च मिलांगे उधो तक वास्ते सेत मंदरो तंदर उस्तरो अपना रखो ख्याल जल्दी मिलांगे टेक केर